नमस्कार, मैं bhasha और आप देख रहे हैं NewsClick पर khoj khabar कार्यक्रम। एक बीमारी होती है भूलने की और एक साजिश होती है भुलाने की। देश इस समय इन दो के बीच में झूल रहा है। भुलाने की साजिश देश की सत्ता पे जो लोग बैठे हैं वे कर रहे हैं और हमें जो दुख दर्द दिए जा रहे हैं उसे भूलने की कोशिश जनता कर रही है। अब देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से बनारस पहुंचकर, जो उनका संसदीय क्षेत्र है, जिस तरह से वहां के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को देश का बेहतरीन मुख्यमंत्री और खास तौर से कोरोना महामारी, उसकी जो दूसरी लहर आई थी, उससे जिस तरह से पूरे के पूरे प्रदेश को उन्होंने निकाला बाहर, बकौल नरेंद्र मोदी, उसमें उन्होंने बताया कि सर्वश्रेष्ठ काम योगी आदित्यनाथ ने किया। अब यह हमारे जख्मों पर नमक छिड़कना हुआ, जो मौतें भीषण बड़े पैमाने पर उत्तर प्रदेश सहित पूरे देश में हुई, उनका मजाक उड़ाना हुआ, या क्या इसे आप कहिएगा कि वे चाहते हैं कि सारी की सारी जनता यह भूल जाए कि जिस समय कोरोना महामारी की दूसरी लहर आई थी उस समय इस प्रदेश ने कितनी बड़े पैमाने पे अनदेखी की थी। और यह बात सिर्फ हम, आप या बाकी जो लोग हैं वही नहीं कहते। आपको मैं यहां याद दिलाना चाहूंगी, आप देखिए स्क्रीन पर, उस समय जिस समय उत्तर प्रदेश में हाहाकार मचा हुआ था, ऑक्सीजन की कमी से लोग मर रहे थे, लाशें गंगा मैया में बह रही थीं, उनको चील कौवे नोच रहे थे, लाशों की पूरी की पूरी लाइन लगी हुई थी शमशान घाट के बाहर, लोग नदी किनारे उन्हें गाड़ के जा रहे थे। उस समय इलाहाबाद उच्चतम न्यायालय ने प्रदेश में कोरोना मरीजों को ऑक्सीजन से कमी हुई मौतों को कहा था कि आपराधिक, ये पूरा का पूरा जो प्रकरण चल रहा है ये आपराधिक कृत है, नरसंहार के बराबर। अंग्रेजी में उन्होंने कहा था criminal act not less than a genocide. और यह सब बहुत पहले की हम बात नहीं कर रहे हैं, आपको याद होगा यह सब अभी अभी हुआ। हम आपसे बात कर रहे हैं जुलाई 2021 में यह सारी चीजें अप्रैल, मई, जून हम सब ने देखी हैं।
इस पूरे के पूरे प्रकरण पर हमने बात की बनारस के पत्रकार जो नियत, नियमित तौर पे NewsClick के लिए लिखते हैं विजय विनीत से, और उनसे जानने की कोशिश की कि आखिर modi जी का हाथ योगी जी के कंधे पर तो है, लेकिन क्या जनता ये जो तारीफ है इसे वह कैसे लेगी, क्या कुछ कमियां हैं जो या ऐसे दुख दर्द हैं जो मिटने वाले नहीं इस तारीफ से। विजय विनीत जी, NewsClick में आपका स्वागत है। मुझे संक्षेप में ये बताइए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कल आपके शहर में थे, बनारस में आके उन्होंने योगी जी की काफी तारीफ की, इसका कितना असर पड़ेगा? क्या लोग भूल गए हैं जो कुछ कोरोना काल में हुआ?
देखिए, अपने के अपनों के खोने का दर्द कोई भूल नहीं पाता है। कोरोना काल में जितने लोग आ, लोगों की आ, मौतें हुई, उसका दर्द अभी लोगों को साल रहा है। और मुझे लगता है कि किसी के गुणगान करने से किसी का दूसरों का दर्द दूर नहीं होता है। और अभी आपने देखा है कि कल योगी जी आए, modi जी आए और योगी जी आए, दोनों ने एक दूसरे की जमकर तारीफ की। modi जी ने कहा कि बहुत अच्छा शासन चला रहा है। आ, योगी जी योगी जी ने कहा कि नहीं, ऐसा प्रधानमंत्री तो पूरी दुनिया में कहीं नहीं हो सकता। तो दोनों एक दूसरे से दूसरों दोनों एक दूसरे की खूब तारीफ दोनों ने की।
हाँ, लेकिन इससे एक मैसेज तो गया उत्तर प्रदेश में कि दोनों में कोई टकराहट नहीं है, दोनों एक दूसरे के साथ हैं।
मेरा बड़ा
तो पिछले दिनों खबर आ रही थी।
देखिए, यही मैसेज देने के लिए, हम्म, देखिए यही मैसेज देने के लिए ये इतना बड़ा, इसको मैं कार्यक्रम नहीं कहूंगा, इसको एक इवेंट के रूप में लेता हूँ।
हाँ,
modi जी जब भी बनारस आते हैं तो वो ढोल नगाड़ा पीट करके आते हैं, एक इवेंट करते हैं। इससे पहले आपने देखा होगा देव दीपावली पे नौ तीस नवंबर या एक दिसंबर को आए थे, मुझे याद नहीं, दोनों में से एक तिथि है। और जब वो आते हैं तो लेजर शो, लाइटें, चमक दमक, मतलब कि इनके कार्यक्रम से गरीब दूर रहते हैं, गरीबों के लिए कार्यक्रम नहीं करते, ये शो करते हैं, एक बड़ा इवेंट करते हैं। और ये
बनारस में क्या स्थिति रही थी? बनारस में कोरोना काल में उन्होंने बताया कि बहुत अच्छा मैनेजमेंट रहा योगी जी का और कोरोना को सबसे अच्छे ढंग से किया। बनारस की ग्राउंड रिपोर्ट क्या कहती है?
देखिए, कोरोना काल में आ, तमाम विभूतियां विदा हो गई दुनिया से, रुखसत कर गई। इसमें राजन साजन भी चले गए, और राजन जी चले गए, साजन जी अभी है, और छन्नू लाल जी की बेटी और उनकी पत्नी चली गई। तो जब देश भर में इन विभूतियों के जाने के बाद हाहाकार मचा, तब इन लोगों का ध्यान गया कि ये कुछ ज्यादा हो रहा है। लेकिन जो सामान्य आदमियों की, जो सामान्य लोगों की जो मौतें हुई और इतनी खराब स्थिति रही कि अस्पताल से लाने के लिए, शवों को लाने के लिए श्मशान घाटों पर, आपको मैं बता दूं कि पहले बनारस में दो श्मशान घाट थे, एक हरिश्चंद्र घाट और दूसरा मणिकर्णिका घाट। लेकिन कोरोना काल में मोदी जी ने छह श्मशान घाट खड़ा तैयार करवा दिए। ये अच्छा काम किया कि कम से कम जब नदियों में इन, इसके बावजूद छह घाटों के बनने के बावजूद लोगों को अपने परिजनों की लाशें नदियों में बहानी पड़ी। और एक तो रामनगर में खोल दिया और एक राजघाट के पास एक घाट शुरू कर दिया। इस तरह से पांच छह, एक राजघाट के पास एक डोमरी गांव है, वहां भी एक घाट शुरू हो गया। तो तमाम घाट खोल दिए गए ताकि लोग अपने शवों को जला सकें। ये अच्छी बात की प्रधानमंत्री जी ने, क्योंकि वो दस रुपए का जो सरकार गरीबों को दस रुपए का पैरासीटामॉल नहीं दे सकती, उससे क्या उम्मीद की जा सकती है।
देश देख रहा है कि vaccine के लिए मीलों लंबी लाइन लगी हुई है। एक तरफ vaccine देने के लिए थैंक यू मोदी जी के पोस्टर लगे हुए हैं और शायद इनमें जितना करोड़ों रुपए खर्च हुआ उतने में अगर vaccine मुहैया करा दी जाती तो अलग बात होती। लेकिन आज स्थिति यह है कि भारतीय नागरिकों पर क्या बीत रही है, जो सारा कामकाज छोड़कर मेहनतकश मजदूर, काम करने वाले, छोटे-मोटे रोजगार करने वाले सुबह से लेकर दोपहर तक लाइन में लगे रहते हैं। उनका दुख दर्द पूछने वाला कोई नहीं है, कोई सरकार, सरकारी नुमाइंदा वहां नहीं पहुंचता है। वजह सीधी सी बात यह है कि सरकार अपनी तारीफ में खुद ही मगन है। लेकिन इसी दरमियान जो एक खबर आई वह बहुत परेशान करने वाली है। यह खबर यह है कि हमारे देश के बच्चों को डीटीपी वन vaccine नहीं लग रही और इसे लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने बहुत चिंता जताई है। उसका आकलन है कि पिछले साल यानी 2020 में जब कोरोना की पहली लहर आई थी तब से लेकर करीब भारत के 30 लाख से अधिक बच्चों को यह जो प्राण रक्षक टीका है, जो हर बच्चे को मिलना जरूरी है ताकि वह डिप्थीरिया, टिटनेस और बाकी बीमारियों से बच सके, वह प्राण बचाने वाला vaccine नहीं लग पाया। सरकार ने इसकी पूरी तरह से अनदेखी की है। एक तरफ देश में vaccine की भीषण कमी, बच्चों को vaccine नहीं मिल रही है, जो डीपी जो हमने बताया आपको, लेकिन हम पाते हैं कि पूरी की पूरी जो मशीनरी है वह नफरत फैलाने में लगी हुई है। वह दिल्ली हो, लखनऊ हो, देश का कोई भी हिस्सा हो, हर जगह जहां व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज़ हैं, जहां व्हाट्सएप पे प्रचार प्रसार चल रहा है, वो नफरत का बाजार गर्म कर रहे हैं। और ये नफरत इतनी मैनिपुलेटेड, या यूं कहिए कि इस पर अलग से हम आपसे बात करेंगे, कभी विस्तृत कार्यक्रम करेंगे, कि ये जो सारे संदेश हैं जो नफरत फैलाने वाले हैं, मुस्लिम लड़कियों के खिलाफ हैं, मुस्लिम समाज के खिलाफ हैं, ईसाई समाज के खिलाफ हैं, जो भी उनके निशाने पर आ रहा है उसके खिलाफ हैं, यह सब एक ही इंडस्ट्री से, एक ही फैक्ट्री से बनकर आ रहे हैं। बहुत ज़रूरी है कि ये जो नफरत का पूरा का पूरा बाजार है, इस पर नियंत्रण किया जाए। ऐसी ही पहल दिल्ली में सामाजिक कार्यकर्ता अनहद से जुड़ी हुई शबनम हाशमी ने की। उन्होंने यहाँ पर दिल्ली पुलिस में बाकायदा कंप्लेन की। उन्होंने बताया कि किस तरह से द्वारका के एक सेक्टर में जो व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, वो लगातार एक ही ढंग के नफरत फैलाने वाले, इस्लाम को, मुसलमानों को निशाने पे लेने वाले मैसेजेस भेज रहा है, प्रचार प्रसार कर रहा है, और सारे के सारे लोग जो समूह में हैं वे खामोशी से न सिर्फ उस मैसेज को देख रहे हैं, बल्कि बहुत बड़े पैमाने पर उसे फॉरवर्ड भी कर रहे हैं, आगे भी बढ़ा रहे हैं। आखिर ये जो नफरत फैलाने वाली फैक्ट्रियां हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा शबनम हाशमी ने जो कंप्लेन की दिल्ली पुलिस में, उसकी एक प्रति हम अभी आपको स्क्रीन पे दिखा रहे हैं। आखिर वजह क्या है कि इस तरह की जो हस्तक्षेप हैं कि जब हमारे पास इस तरह के नफरत फैलाने वाले मैसेज पहुंचे, हमने देखा पिछले दिनों किस तरह से सुल्ली डील्स नाम से मुस्लिम लड़कियों की खुलेआम नीलामी करने की साजिश की जा रही थी। यह सब कुछ चल रहा है इस देश में, पुलिस के सामने चल रहा है, लेकिन हम पाते हैं कि कहीं भी कोई दखल नहीं होता। जरा जरा सी बात पर ट्विटर और बाकी को धमकाने वाली हमारी सरकारें जब खुलेआम एक धर्म को निशाने पे लिया जाता है तो पूरी तरह से चुप्पी छाड़ लेती हैं। दरअसल सोचने की ज़रूरत ये है कि ये जो सब चल रहा है एक साथ चल रहा है। एक तरफ जो कोरोना महामारी में सरकार लापता थी उसे भुलाने की कोशिश हो रही है, साजिश की जा रही है कि विस्मृति कर दी जाए, दिमाग से डिलीट कर दिया जाए, हमारे अपने दुख को, हमारे परिजनों को खोने के दुख को डिलीट कर दिया जाए।
खत्म कर दिया जाए। वहीं दूसरी तरफ पूरी कोशिश यह भी है कि जिस तरह से भीषण महंगाई है, खौफनाक बेरोजगारी है, इस पर हम आप और नौजवान ना सोचें। और शायद इसीलिए अलग-अलग मोर्चों से ये नफरत के खेल खेले जा रहे हैं। लेकिन इसी के बीच हमें यह भी दिखाई देता है कि जब हमारी अपनी ज़मीन पर हमला होता है, जब हमारे अपने मकान ढहाए जाते हैं, तो कितना ही आप प्रचारक क्यों ना हो, कितना ही आपने वोट क्यों ना दिया हो मौजूदा सरकार को, आपको बचाने के लिए वे सरकारें गायब होती हैं। इसका नज़ारा दिल्ली हरियाणा सीमा में जो अरावली पहाड़ी के तलहटी में बसा गांव है, खोरी गांव, वहां इन दिनों देखने को मिल रहा है। इस पूरे के पूरे गांव को तोड़ा जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, उस आदेश का पालन सबसे आगे बढ़कर हरियाणा सरकार कर रही है। इन तमाम लोगों को कहीं भी अभी स्थापित, पुनर्स्थापित करने की कोई योजना नहीं है, कहीं मकान नहीं बने हैं, वे सब छोड़ दिए गए हैं खुले में जिंदा रहने के लिए। इस पर हमने बात की सुमेधा से, जो NewsClick की पत्रकार हैं और ग्राउंड से रिपोर्ट करती रही हैं। दिल्ली हरियाणा के सीमा पर बसा है खोरी गांव। यहाँ पर इस समय बहुत ही हृदय विदारक दृश्य सामने आ रहे हैं। बड़े पैमाने पर लाख डेढ़ लाख लोग रहते हैं जिनके घरों को तोड़ा जा रहा है। यह सब कुछ सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर हो रहा है। हरियाणा सरकार पूरी तरह से मूक दर्शक बनी हुई है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि हरियाणा सरकार दखल दे सकती थी, इन तमाम लोगों को बचा सकती थी, और आज की तारीख में भी ये तमाम लोग खुले आसमान के नीचे अपनी सुरक्षा को बिल्कुल रिस्क में डालते हुए रह रहे हैं। इसके बारे में हम बात करने के लिए सुमेधा आपको आमंत्रित करते हैं। आप NewsClick की तरफ से वहां जा रही, लगातार रिपोर्ट कर रही, क्यों नहीं हरियाणा सरकार ने दखल दिया? क्या इतने बड़े संख्या में जो लोग हैं उनको बचाने के लिए कोई वोट बैंक या कोई पावर ग्रुप्स वहां काम नहीं कर रहे?
लोग अभी बड़ी संख्या में, जैसे कि आपने बताया, उनकी घर तोड़े जा रहे हैं। लोग बहुत ही ज़्यादा हताश हैं। उन्हें काफ़ी उम्मीद थी कोर्ट से भी, हरियाणा सरकार से भी, और उन लोगों से खास करके जिनके लिए उन्होंने वोट किया था। वहाँ पर एक बहुत हताशा का माहौल है, गुस्से का भी माहौल है, क्योंकि लोगों को लग रहा है कि बीजेपी सरकार जिसने वादा किया था कि जहां झुग्गी वहीं मकान, वो इन पक्के मकानों को जहां पर लोग 30 साल से ज़्यादा से बैठे हुए हैं, उन्हें अपना घर बना चुके हैं, बसा चुके हैं, उधर से उन्हें उखाड़ के फेंका जा रहा है, उन्हें खुले आसमान के नीचे रहने के लिए छोड़ दिया जा रहा है।
अभी तक कोई नेता या कोई पॉलिटिकल पावर जो पार्टीज हैं उन्होंने कोई दखल दिया, किसी ने कोई आश्वासन दिया?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं। यहाँ पर एक महापंचायत हुई थी 30 तारीख को, जिसमें कि फार्म लीडर्स जो हैं वो शामिल हुए थे। उन्होंने अपनी सॉलिडारिटी ज़रूर व्यक्त की थी, पर राजनीतिक तौर पर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने, ना ही कांग्रेस ने, ना ही आम आदमी पार्टी ने, और बीजेपी से तो बिल्कुल भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आया है यहाँ पर। बल्कि सरकार ये कह रही है कि उन्हें पुनर्वास दे दिया जाएगा या पुनर्वास का जो सवाल है उसे एविक्शन के बाद और डिमोलिशन के बाद कंसिडर किया जाएगा। तो इस तरह के बयान देखने को मिले हैं।
यानी कि सब लोग घर टूट जाएँगे, सबके घर टूट रहे हैं, वे सब बेघर हो जाएँगे, सड़कों पे आ जाएँगे, उसके बाद उन्हें घर देने की प्रक्रिया हरियाणा सरकार या खट्टर सरकार शुरू करेगी।
और जी, और खट्टर सरकार की तरफ से खास करके बिल्कुल चुप्पी साध चुकी है सरकार, उन्होंने इस पर कुछ कार्रवाई नहीं की है, कुछ कमेंट नहीं दिया है, कहीं से भी किसी भी स्तर पर कोई बात नहीं हो पाई है।
मीडिया मीडिया को कैसे देख रहे हैं, क्योंकि अब ये भी खबरें आ रही थी कि मीडिया को जाने नहीं दे रहे, तो ऐसा क्या है वहां पे कि मीडिया नहीं जा सकता?
जी। जी, ये बिल्कुल जिस तरह से सेंट्रल विस्टा के टाइम पर सरकार ने, केंद्र सरकार ने अप्रोच अपनाई थी कि बिल्कुल ही तस्वीरें नहीं बाहर जाएंगी और बिल्कुल कोई वीडियोस बाहर नहीं जाएंगी, उसी तरह का रवैया हरियाणा सरकार अपना रही है और फरीदाबाद पुलिस अपना रही है, जो उन्होंने बिल्कुल पूरा डेमोलिशन साइट को कॉर्डन ऑफ कर दिया है। जब भी वो रिकॉग्नाइज कर पा रहे हैं कि कोई व्यक्ति पत्रकार है तो उसे खास करके टारगेट किया जा रहा है, उन्हें साइट पर बुलाकर थ्रेटन किया जा रहा है कि आपका कैमरा तोड़ दिया जाएगा, आपकी फुटेज डिलीट करवा दी जाएगी और आप यहाँ पर नहीं आ सकते हैं। यहाँ तक कि ये भी बात कर दी गई है कि उन्होंने ये भी कहा है कि यहाँ पर सेक्शन 144 है, तो अगर हम आप उसका भी उल्लंघन करेंगे तो हमें डिटेन भी किया जा सकता है। और पत्रकारिता का जो अधिकार है उस पर बिल्कुल कोई चर्चा नहीं है, यहाँ पे कोई फ्रीडम नहीं दी जा रही है कि लोगों की जितनी हताशा है, जो लोगों की टेस्टिमनीज हैं, उनको एटलीस्ट डॉक्यूमेंट करने दिया जाए।
लेकिन लोग कैसे फिर पत्रकार पहुंच पा रहे हैं? आप गई और पूरी NewsClick की टीम लगातार जा रही है वहां पर, तो कैसे आप लोग पहुंच पा रहे हैं?
जी, जी। जी, ये बहुत ही कठिनाई से हो रहा है ये काम और काफ़ी क्रेडिट मैं देना चाहूँगी जो लोकल लोग हैं वहाँ, वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इनकी वीडियोस बाहर आएँ और इसके फ़ोटोज़ बाहर आएँ, जबकि लोकल लोगों को भी बहुत ही ज़्यादा टारगेट किया गया है। पूरे एक महीने में कम से कम 100 से ज़्यादा लोगों पर, व्यक्तियों पर अलग-अलग तरह के चार्जेस लगाए गए हैं। काफ़ी लोग इसमें डिटेन होते रहे हैं, लगातार उन्हें सूरजकुंड पुलिस थाने लगातार ले जाया गया है, उसके बाद कुछ दिनों बाद छोड़ दिया गया है या सेम डे छोड़ दिया गया है। पर जो लोग आगे आकर के बोल रहे हैं या मीडिया से संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, उन पर भी फरीदाबाद पुलिस लगातार बर्बरता से उन्हें रोक रही है, उन्हें कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है और उनके फ़ोन स्विच ऑफ करवा दिए गए थे। पुलिस ने काफ़ी लोगों के फ़ोन्स भी सीज कर लिए थे, जिनको वो सोच रहे थे कि ये कहीं ये खबर बाहर ज़्यादा स्तर पर ना पहुंचे।
तो अभी इस तरह से मीडिया भी वहां नहीं पहुंच पा रहा है और लोग खुद ही मुकाबला कर रहे हैं, क्योंकि सरकार की तरफ से ये आ रहा है कि कोई ज्यादा लाठीचार्ज नहीं हुआ या कोई ज्यादा वो एग्रेसिव फोर्स यूज नहीं कर रहे हैं।
आज जी जी, आज तीसरा दिन है डेमोलिशन का।
खबरें और प्रेस रिलीज यही आ रही है हमारे पास।
लगातार तीन दिनों से सेम ही पैटर्न इस्टेब्लिश किया गया है। मैं लगातार वहाँ पे लोगों के साथ टच में हूँ, कल भी मैं वहाँ पर ज़मीनी रूप पे वहाँ पे प्रेजेंट थी। तो एक ही पैटर्न दिख रहा है कि सुबह जहाँ पर वो मकान तोड़ने की कोशिश करते हैं वहाँ लाठीचार्ज किया जाता है, नहीं तो उसके पहले जो लोग उभर कर बोल सकते हैं उन्हें या तो डिटेन किया जाता है। तो ये एक प्रक्रिया उन्होंने शुरू की है। सुबह लाठीचार्ज लगातार हो रहे हैं, आज भी लाठीचार्ज वहां पर हुआ, उसके बाद डेमोलिशन की प्रक्रिया आगे चल रही है और जैसे ही डेमोलिशन की प्रक्रिया आगे चलती है पुलिस काफ़ी फोर्स के साथ लोगों को वहां से भगा रही है, उन्हें खदेड़ रही है कि यहाँ से निकला जाए और जो लोग भी डॉक्यूमेंट कर रहे हैं उनके खिलाफ काफ़ी बर्बरता से एक्शन लिया जा रहा है।
जी आ, शुक्रिया, हम आपकी ग्राउंड रिपोर्ट भी साझा करते हैं अपने दर्शकों के साथ।
शुक्रिया।
शुक्रिया।
सो, मैं यहाँ पे पिछले बारह तेरह सालों से रह रहा हूँ। फ़िलहाल जो यहाँ पे सिचुएशन है उसके हिसाब से बताना चाहूँगा कि फ़िलहाल गवर्नमेंट ने इलेक्ट्रिसिटी बैन कर दी है, वाटर भी आने नहीं दे रहे। हमारे हम पानी का कोई सुविधा नहीं है, टैंक लेते हैं हम लोग। सो, जो टैंक आते हैं उन सबको भी रोक दिया कि नहीं तुम्हें जाना अलाउड नहीं है, नहीं तो तुम्हारे ऊपर फाइन है, तो वो वो लोग भी नहीं ला पा रहे। ऊपर से ना बिजली है ना पानी है और लोग फोर्सफुली उन्हें हटाया जा रहा है यहाँ से। प्लस कई लोगों ने सुसाइड कर लिया है कुछ दिनों के अंदर ही, तकरीबन तीन चार दिनों में तीन या चार सुसाइड हो चुकी हैं मेरे हिसाब से।
लेकिन अगर गवर्नमेंट या सुप्रीम कोर्ट की बात करी जाए, अगर सुप्रीम कोर्ट में हम तुम जैसा इंसान बैठा हुआ है तो उसको ये पहले सोचना चाहिए नगर निगम का आदमी ना पैसा खाया हुआ है, प्रशासन ने पैसा खाया हुआ है, यहाँ दिल्ली पुलिस ने, दिल्ली पुलिस हो चाहे हरियाणा पुलिस हो चाहे अदरवाइज कोई भी पुलिस हो, सबने पैसा खाया और यहाँ बसाया गया है। तो हम ये चाहते हैं कि अगर वाकई में ये तोड़ी जा रही है तो इसका दूसरा एक ऑप्शन है हमारे पास। हम खोरी गांव वासी एक ऑप्शन रखते हैं सुप्रीम कोर्ट के आगे कि अगर जितने की यह ज़मीन है उतने की दुगनी कीमत पे हम खरीदने को तैयार हैं। अगर एक रुपये का भाव लगाते हैं हम तो दो रुपये हम देने को तैयार हैं, लेकिन हमारे घर ना तोड़े जाए।
राजस्थान की थी मैं, करौली जिले की कलेक्टर चौराहे की। यहाँ पर नौ दिन ते पानी भी नहीं है, नहाने वाला, ला धोने वाला, कुछ पीने वाला, कुछ भी भी। हमारा कैसे कैसे जी रहे हैं आज नौ दिन ते। पानी भी उधर ते लाते लाल कुआं की तरफ ते पीने वाला, तो बोलते नहीं इधर ते पानी नहीं जाएगा, लोग वहाँ पानी नहीं लाने दे रहे हमारे लिए। और बारिश का पानी भरा है आज बीस दिन पहले का हमारे टैंक में, आप देख सकती हैं। उसी ते हम झाड़ू पोंछा बर्तन नहाना धोना हमारा उसी ते बीस दिन पहले का बारिश का पानी भरा है, उसी ते हमारा सारा काम हो रहा है मैडम।
हम लोग तो यही जानेंगे कि जो जैसी हमारी जो झोपड़ी हैं, झुग्गी हैं, जैसी भी हैं, हमें ही रहने देने चाहिए, हम ही रहेंगे। अभी हम गए मकान ढूंढना जाके तो नौ हज़ार का मकान था, जब पंद्रह हज़ार रुपया सैलरी है तो नौ हज़ार हुआ देंगे तो क्या खाएंगे? तीन चार बेटियां हैं, छोटी छोटी सी हैं, उनको कैसे क्या करेंगे? मैं तो यही से कोर्ट से भी प्रार्थना यही करती हूँ कि हम लोग उनको जहाँ हैं वहीं रहने दो, नहीं तो मकान के साथ में हम लोग उनको भी मार दो सबको।
हमने दो ऐसी शख्सियतों को खोया जिनके जाने का दुख बहुत लंबे समय तक हमें बना रहेगा।
सबसे पहली हर दिल अजीज बेहतरीन अदाकारा surekha sikri, जिनको अलग-अलग भूमिकाओं में हमने देखा, जिनकी अदाकारी अपने आप में बेमिसाल रही, जिनकी आवाज़ जब वो फैज़ गाती हैं, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी उसके सम्मोहन की गिरफ्त में आए बिना रह सकता है। हम surekha sikri के लंबे योगदान को सलाम करते हैं। आपको स्क्रीन पर इस समय एक फ़ोटो दिखाई दे रही होगी। यह danish siddiqui की फ़ोटो है जो बहुत मशहूर हुई और कोरोना काल में जिस तरह से लाशों का अंबार लगा, जलाई गई, समूह में लाशें जल रही हैं, इसमें यह फ़ोटो बहुत असर पैदा करने वाली फ़ोटो रही। वह राइटर के लिए photojournalist थे। बहुत अफसोस है कि उन्हें थे कहना पड़ रहा है। पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित danish siddiqui इन दिनों अफगानिस्तान में जिस तरह से तालिबान का हमला चल रहा है, जिस तरह से तालिबान बढ़ रहा है, अमेरिका जब वापस जा रहा है, उसे जिस तरह से छोड़ दिया गया है हिंसा के हवाले, उस पर रिपोर्ट करने अफगानिस्तान गए थे और उस हमले का वह शिकार हुए। दो दिन पहले ही उन्होंने जो एक फ़ोटो और एक छोटा वीडियो शेयर किया था, उसे देखकर भी डर लगता था। वह जिस वाहन में जा रहे हैं उस वाहन पर हमला होता है, पूरा वाहन उछलता है, लेकिन बतौर photojournalist वह उसे भी दर्ज करते हैं। दानिश की तमाम फोटो, चाहे बहुत लंबी फहरिस्त है, चाहे वह लॉकडाउन के समय जिस तरह से मजदूर वापस जा रहे हैं या फिर जिस तरह से एक भारतीय नागरिक को हिंसक भीड़ मार रही है क्योंकि वह मुसलमान है, इस तरह की अनगिनत फोटो बहुत लंबे समय तक भारतीय समाज को प्रतिनिधित्व करती रहेंगी। हमारे साथ दानिश अपनी तमाम सृजनशीलता के साथ बने रहेंगे। शुक्रिया।